Welcome. आज हम लोग पढ़ेंगे वर्ड में कि कैसे आप टेबल लगा सकते हैं, स्मार्ट आर्ट के थ्रू कैसे आप अट्रैक्टिव ग्राफिक्स बना सकते हैं, पिक्चर पे क्या-क्या इफेक्ट अप्लाई कर सकते हैं। चलिए शुरू करते हैं। ये हमने ओपन कर लिया वर्ड और मैंने लेआउट ओरिएंटेशन इसका लैंडस्केप कर दिया। सबसे पहले शुरुआत करते हैं टेबल से। टेबल इंसर्ट मेनू में आ गए। ये देखिए ए, एक टाइम बचाने के लिए दिया हुआ है। आप बस माउस को मूव करिए अराउंड these rectangles तो वो प्रीव्यू आपको दिखता है। जितना आपको चाहिए उतना आप टेबल इस टाइप से फास्ट ट्रैक में ले सकते हैं, जैसा कि मैंने ये लिया। दूसरा जो अप्रोच है टेबल बनाने का, टेबल का मतलब क्या होता है? टेबल का मतलब ये होता है कि जब हमको किसी डेटा को रो और कॉलम के फॉर्म में दिखाना हो तो हम लोग ऐसे टेबल का यूज करते हैं। नेक्स्ट है इंसर्ट टेबल। इंसर्ट टेबल के थ्रू आप क्या कर सकते हैं, आपको रो और कॉलम बताना पड़ेगा। क्लिक किया मैंने इंसर्ट टेबल पे, आप देख सकते हैं यहाँ पे कि रो और कॉलम की डिमांड की जा रही है। तो मैंने यहाँ पे फाइव कॉलम फाइव है, हमने इसको कर दिया फोर, रो टू है, टू ही रहने रहते हैं। अभी फ़िलहाल क्या है, fix column widths, fix column widths auto है यहाँ पे न्यूमेरिक ड्रॉप डाउन लिस्ट में। फ़िलहाल मैंने ओके किया तो आप देख सकते हैं कि क्या हुआ। फिक्स कॉलम विड्थ का मतलब ये हुआ कि जितने आपके विंडोज़ की विड्थ मतलब वर्किंग एरिया का विड्थ है, वो जितने भी आपने कॉलम लिया है सबको इक्वली डिस्ट्रीब्यूट कर कर देता है। दूसरा जो है, अब मैंने फिक्स ना करके क्या कर दिया, पॉइंट फाइव इंच, देखिए क्या होता है, वही फाइव टू रहने देते हैं। ठीक है, तो अगर आपको कॉलम का विड्थ स्पेसिफाइड करना है तो आप इंसर्ट में टेबल में जाकर इस फिक्स विड्थ वाले ऑप्शन को चूज कर सकते हैं। ज़्यादातर जो यूज होता है वो है ऑटो फिट टू कंटेंट। इसी फाइव टू को हमने लिया और देखिए ओके किया तो क्या हुआ, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो टेबल बना हुआ है इसका विड्थ अभी एक मिनिमम दिया हुआ है। ये ऑटो फिट का एडवांटेज ये है कि जिस कॉलम में जितना कंटेंट होगा वो रैंडमली अपने साइज को एडजस्ट कर लेगा। तो इसलिए रिकमेंड किया जाता है कि आप ऑटो फिक्स का यूज करें। नेक्स्ट जो उसमें है ऑप्शन वो है Auto fit to window, auto fit to window का मतलब ये हो गया, ये जो वर्किंग एरिया है इसमें आप कोई सेटिंग नहीं कर सकते, पूरा उसके हिसाब से ये लेगा। ठीक है, चलिए अब काम शुरू करते हैं। इंसर्ट टेबल, इंसर्ट टेबल मैंने कर दिया three and two, auto fit कर दिया और कॉलम का मैंने हेडिंग दिया रोल, नेक्स्ट में मैंने हेडिंग दिया नेम, नेक्स्ट में हेडिंग दिया सिटी। आप देख सकते हैं कि टेक्स्ट जो है अपने आप आगे पीछे जा रहा है। और मैंने यहाँ पे लिख दिया अमित सिटी वाराणसी 102, नाम मान लीजिए राजेश सिंह। आप देख सकते हैं कि विड्थ जो है अपने आप एडजस्ट हो रहा है। 103 सरिता और डी एल एच। आप ध्यान दें कि यहाँ पे राजेश सिंह का टेक्स्ट जब इंक्रीज हुआ तो ये विड्थ अपने आप एडजस्ट हो गया, वैसे ही यहाँ पे सिटी में हुआ है। तो ऑटो फिट के ये कुछ एडवांटेजेस हैं। ठीक, अब हमको यहाँ पे देखिए मैं, मैंने दो ही रो लिए थे, कैसे और रो हो गए हैं। तो आपको अगर रो ऐड करना है तो लास्ट जो कॉलम है वहाँ पे जाके आप टैप करेंगे तो नया रो ऐड होते चला जाएगा, जैसा कि हम देख सकते हैं। लास्ट में जाकर टैप करना है आपको। ठीक, अच्छा हमने यहाँ पे तीन कॉलम लिया। आ, स्टार्टिंग में हमको लगा कि तीन कॉलम सफिशियंट है, बाद में एक और फर्दर कॉलम की रिक्वायरमेंट आ, आ गई। सपोज मान लीजिए सब्जेक्ट हमको लिखना हुआ या कोर्स लिखना हुआ, तो क्या करना है, आपने क्या करना है, किसी भी कॉलम पे जाके राइट क्लिक करना है और यहाँ से इंसर्ट, और ये कॉलम देखिए पूछ रहा है कि लेफ्ट ऐड करना है कि राइट ऐड करना है। फिलहाल मैंने ऐड किया left, right click, insert, insert column to left. आप देख सकते हैं कि जिस कॉलम पे कर्सर था उसके पहले लेफ्ट साइड में एक ऐड कर दिया, ऐसे ही राइट में भी होगा। तो ये तो बात हुई कॉलम ऐड करने की। ऐसे ही मान लीजिए अमित और राजेश के बीच में किसी फर्दर किसी और का रिकॉर्ड हमको ऐड करना होता तो हमारे सामने नीड होती रो की। तो रो को आप कैसे ऐड इंसर्ट करा सकते हैं, क्या करना है, राइट क्लिक इंसर्ट पे आएंगे और आप यहाँ पे देख सकते हैं जैसे कॉलम था वैसे ही रो, अबो एंड बिलो। तो जो भी आपकी रिक्वायरमेंट हो, फिलहाल मैंने इसको क्या कर दिया, इंसर्ट रो अबो, एक रो ऊपर ऐड हो गया। तो इस टाइप से आप रैंडमली टेबल बनने के बाद भी रो और कॉलम को ऐड कर सकते हैं। इंसर्ट में आते हैं, उसमें लास्ट में दिया हुआ है इंसर्ट सेल्स। इसका यूज क्या है? इंसर्ट सेल्स का यूज ये है कि आपको पर्टिकुलर कोई एक सेल्स अगर ऐड करना है तो आप इस ऑप्शन का यूज कर सकते हैं। रेयर है, कभी कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट में ज़रूरत पड़ सकती है। तो हमने क्या किया, सॉरी इंसर्ट सेल्स। तो ये आपसे डिमांड कर रहा है कि सेल्स को शिफ्ट कहाँ करना है, राइट लेफ्ट या व्हाटएवर। तो मैंने क्या किया, इसमें शिफ्ट किया राइट। तो आप देख सकते हैं कि ये यहाँ पे एडजस्ट हो गया और ये ब्लैंक ऐड हो गया। तो ज़रूरत पड़ेगा तो कर सकते हैं आप। तो ये तो बात हुई टेबल की। टेबल में रो कैसे ऐड कर सकते हैं, कॉलम कैसे ऐड कर सकते हैं। हमने इसके ऊपर एक कॉलम एक रो और किया ऐड रो, अब वो आ गया। अब हम क्या करना चाहते हैं, यहाँ पे एक, एक कॉमन हेडिंग देना चाहते हैं कि स्टूडेंट रिकॉर्ड। तो हमारे सामने रिक्वायरमेंट क्या है कि ये जो one two three four cell है, इनको एक, एक सेल में कन्वर्ट करना। तो यहाँ पे हमारे सामने ऑप्शन है मर्ज। मर्ज के थ्रू क्या होता है, कई सारे सेल को जोड़ के एक सिंगल सेल में कन्वर्ट किया जाता है। आपको मर्ज करने के लिए क्या करना है, पहले तो सेल को कन्वर्ट कर, सेलेक्ट करना है। जब सेल सेलेक्ट हो जाए उसके बाद राइट क्लिक और यहाँ पे मर्ज आपको दिख रहा है, ठीक, देख सकते हैं। तो मैंने क्या किया, यहाँ पे स्टूडेंट डेटा एक लेबल दे दिया सेंटर करने के लिए कंट्रोल प्लस ई। तो इस टाइप से आप मर्ज का यूज कर सकते हैं, ठीक। फिर मैंने टैप किया, यहाँ पे वापस से मैंने मर्ज किया, ठीक। जैसे मर्ज हुआ है वैसे ही स्प्लिट भी होता है। स्प्लिट करने के लिए क्या करना है, जिस भी सेल को आपको स्प्लिट करना है, स्प्लिट का मतलब ये हो, हो गया कि पर्टिकुलर सेल को मोर देन वन पार्ट में इक्वली डिवाइड करना। जैसे हमने इसको मर्ज कर दिया है तो ये हमारा एक सेल है, इसको हमको कितने पार्ट में डिवाइड करना है, अगर ये चीज़ हमको करना है तो हमको स्प्लिट ऑप्शन का यूज करना होगा। तो स्प्लिट करने के लिए हमको क्या करना है, right click, insert, sorry split. जब हम स्प्लिट करते हैं तो यहाँ पे हमसे रो और कॉलम पूछता है, भाई आपको स्प्लिट करना है तो कितने कॉलम कितने रो चाहिए ये आपको बताना है। तो मुझे टू इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है तो यहाँ पे कॉलम दो ही रहने देते हैं और रो वन ही रहेगा। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये टू इक्वल पार्ट में डिवाइड हो गया। हमने यहाँ पे सपोज लिख दिया first year and second year, this one, okay. Now हमने फिर एक नया रो किया ऐड और इसको सिलेक्ट किया, सॉरी इसको हमने दोनों को सिलेक्ट किया, राइट किया, मर्ज कर दिया। अब हमने यहाँ पे कर दिया कि डेटा एंट्री लिख दिया, ठीक। जब हम राइट क्लिक करते हैं तो आपको यहाँ पे दिखता है टेक्स्ट डायरेक्शन। ये टेक्स्ट डायरेक्शन क्या है देखते हैं। हमने क्या किया, राइट क्लिक, इसको फिलहाल राइट क्लिक और टेक्स्ट डायरेक्शन। तो यहाँ पे तीन तरीके का डायरेक्शन दिख रहा है। प्रीव्यू आपको यहाँ पे दिख रहा है कि अभी हॉरिजॉन्टली है और अब जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो जैसा देखिए यहाँ पे दिख रहा है वही चीज़ देखिए यहाँ यहाँ पे दिख रहा है। डेटा एंट्री ऐसे आपका आ गया और आप सेंटर वगैरह जैसे जो नॉर्मल होता है उस हिसाब से कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद यहाँ पे देखिए ये सेल अलाइनमेंट, सेल अलाइनमेंट क्या है? सेल अलाइनमेंट यहाँ पे इंडिकेट हो रहा है आपको इन छोटे-छोटे स्मॉल पिक्चर से कि अब जहाँ जिस भी जो इसको भी आप सेलेक्ट करेंगे वो सेल पर्टिकुलर वहाँ पे आ जाएगा। सपोज हमको डेटा एंट्री को बीच में करना है तो राइट क्लिक सेल अलाइनमेंट और यहाँ से सेंटर हमने कर लिया। तो ये कुछ सेटिंग थे। टेबल जब आप बनाते हैं, डेटा को रो और कॉलम के फॉर्म में लगाते हैं तो इस टाइप से चीज़ें आपको दिखाने की ज़रूरत पड़ती है। खैर अच्छा, मैंने क्या किया, इसको डिलीट कर दिया, डिलीट एंटायर कॉलम। अभी हम आपको ये दिखाना चाह रहे हैं कि कैसे आप आ, सेल रो के कंटेंट को रिमूव करेंगे। मान लीजिए कि हमको अमित, ये जो रिकॉर्ड है 101 अमित वाराणसी, इनके अलावा और किसी का रिकॉर्ड यहाँ पे चाहिए, रोज रो नहीं हटाना है, जैसे तीन रो है तो तीन ही रो चाहिए, लेकिन अमित का अमित की जगह किसी और का रिकॉर्ड हमको लगाना है, मतलब कि रो रहेगा डेटा चेंज होगा। तो उस केस में आपको क्या करना है, पहले आप सेलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद डिलीट की का यूज कर, करेंगे। देख, देखिए डिलीट करने से क्या हुआ कि आपका रो एज इट इज है, सिर्फ और सिर्फ उसका डेटा गया हुआ है। लेकिन अगर आप इसी सिलेक्शन में बैक स्पेस का यूज करते हैं तो क्या होगा, रो जाएगा डेटा के साथ, पूरा पूरा जाएगा डेटा के साथ। ऐसे ही कोई भी चीज़ आप सेलेक्ट करते हैं और उसके बाद में बैक स्पेस करते हैं तो वो पूरा पूरा डेटा चला जाएगा। तो कभी भी आपको टेबल में जो डेटा रखा है उसको पूरी तरीके से हटाना है तो सिलेक्ट करना है, बैक स्पेस का यूज करना है। अगर सिर्फ डेटा को हटाना है, रो को रहने देना है, मतलब कि डेटा को चेंज करना है, तो आपको सिलेक्ट करने के बाद डिलीट की का यूज करना है। ठीक, इसके बाद और भी कई सारे हैं ऑप्शन टेबल में, आ, जैसे कि यहाँ पे हम लोग जो इंसर्ट कर रहे हैं, यहाँ पे देखिए ड्रॉ टेबल है, बहुत ही ज़्यादा फ्लेक्सिबिलिटी दिया, जैसे चाहे वैसे आप काम कर सकते हैं। ड्रॉ टेबल पे क्या है, ये देखिए एक, आ, मैंने पेज ब्रेक कर दिया और यहाँ पे एक नए टेबल पे इंसर्ट पे आके ड्रॉ टेबल पे लेके मैं टेबल को ड्रॉ कर रहा हूँ। सिंपल है, जहाँ पे जैसे जितना बड़ा रो चाहिए, जितना बड़ा कॉलम चाहिए आप यहाँ पे ले सकते हैं। यहाँ पे दे, देखिए पेन का जो बॉर्डर है इसकी सेटिंग भी करने को दी हुई है, तरह तरह के बॉर्डर। मान लीजिए यहाँ से हमको ये बॉर्डर चाहिए, यहाँ से हमको ये बॉर्डर चाहिए। कलर आप चाहे तो यहाँ से भर सकते हैं शेडिंग में, ठीक, इस टाइप के ऑप्शन है।
रिमूव करना है, रिमूव करने के लिए इरेजर है यहाँ पे, इसको डिलीट कर दिया, यहाँ से डिलीट कर दिया, जो भी है। तो कोई भी हो टेबल, अगर आपको कोई चीज़ रिमूव करना है तो आप इरेजर की हेल्प से कर सकते हैं। बाकी टेबल है आपका, टेबल को अगर सिलेक्ट करना है तो टॉप पे कॉलम पे क्लिक करेंगे तो पूरा पूरा कॉलम होगा, रो पे क्लिक करेंगे तो ऐसे पूरा पूरा रो सेलेक्ट होगा। वैसे ही जब ये वाला जो पॉइंट है, ये ये जो आपको दिख रहा है, इस हैंडल पे आप जब क्लिक करते हैं तो पूरा पूरा रो सेलेक्ट हो जाएगा, जैसा कि हमने यहाँ पे किया। तो आप देख सकते हैं कि पूरा का पूरा रो यहाँ पे सेलेक्ट हो चुका है। अब आप क्या कर सकते हैं, यहाँ पे कोई भी फॉर्मेटिंग अप्लाई कर सकते हैं। आप देख सकते हैं कि यहाँ पे डिज़ाइन मेनू पहले नहीं दिख रहा था, जब आपने टेबल को सेलेक्ट किया तो डिज़ाइन मेनू अपने आप दिखने लगा। तो यहाँ पे पहले से बने हुए फॉर्मेट है, इनको आप जैसे चाहे वैसे यूज कर सकते हैं। जैसे आप देख सकते हैं कितना अट्रैक्टिव ये डिज़ाइन अब लग रहा है। सेलेक्ट किया, अगर आपको बॉर्डर लगाना है तो यहाँ पे ये पूरा बॉर्डर का ऑप्शन है। ठीक, ओके। हम ट्यूटोरियल में आगे और भी कुछ बताना चाह रहे थे, लेकिन टेबल ने ही इतना समय ले लिया। बाकी आप नेक्स्ट में हमारे देखेंगे तो इमेज और पिक्चर, क्लिप आर्ट वगैरह। फिलहाल टेबल के लिए इतना ही। आप प्रैक्टिस करिए, जहाँ पे समझ में ना आए रिवाइंड करके देखिए। Thank you for watching.